Hello everyone, welcome to round table study. तो देखो बच्चे लोग कंटिन्यू करते हैं। हमने, हम, हम ये जो फिजिकल प्रॉपर्टीज़ पढ़ रहे थे ग्रुप नंबर 16 की, ठीक है। तो नेक्स्ट हमारी जो प्रॉपर्टी है वो है एलिमेंटल स्टेट। एलिमेंटल स्टेट का मतलब देखो हम यहाँ से क्या समझेंगे कि हमारी जो ग्रुप नंबर 16 के जो भी एलिमेंट हैं, ऑक्सीजन से लेकर के पोलोनियम तक, है ना, तो वो किस तरीके का एलिमेंटल स्टेट शो करते हैं। जैसे अगर हम देखो बात करें, सबसे पहले बात करते हैं ऑक्सीजन की, ध्यान समझना। सबसे पहले अगर हम बात करें ऑक्सीजन की, तो ऑक्सीजन हमारा जो है वो डायटोमिक मॉलिक्यूल्स के एज अ, एज अ कैसे प्रेजेंट होता है, डायटोमिक मॉलिक्यूल्स के फॉर्म में, अ, जो है अवेलेबल होता है। तो अब इसका अच्छा, और बेसिकली ये जो है, जो ऑक्सीजन है वो आप देखोगे तो ये गैसेस के फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, है ना। O two molecules exist as gas at ordinary temperature. अब इसका रीज़न क्या है, सबसे पहला जो इसका रीज़न है वो है कि ये बेसिकली जो है P pi P pi multiple bonds बनाता है। ये थोड़ी सी क्लास 11th की, अ, ये टॉपिक है, और अगर आपने सीरीज वाइज अगर आपने देखता चल, आप, आप अगर देखते चले आए हो तो आप, मैंने आपको P pi P pi multiple bond के बारे में भी हल्का सा समझाया है, ठीक है, लास्ट ईयर में, है ना, जो मैंने आपको बताया था, ठीक है। तो P pi P pi multiple bond की वजह से, और दूसरी चीज़ कि इनके मॉलिक्यूल्स की, इन, ये जो इनके जो एटम्स होते हैं उनके, उनके बीच कैसा जो है फोर्स एक्ट होता है, वीक वंडर वॉल्स फोर्स से जो है एक्ट होता है, तो जिसकी वजह से जो हमारा ऑक्सीजन है वो एग्जिस्ट करता है गैस के फॉर्म में, ठीक है। अच्छा, बाकी के देखो जो मॉलिक्यूल्स हैं, पहली चीज़ बाकी के जो मॉलिक्यूल्स हैं वो हमारे जो है अब P pi P pi bonds नहीं बनाते हैं। क्यों? क्योंकि इनकी साइज़ जो है बड़ी होती है, ऑब्वियस सी बात है। अब आप अगर आप ऑक्सीजन से अगर आप नीचे आओगे तो साइज़ आपको कैसे मिलती जाएगी, बड़ी लॉन्गर जो है ब-, बड़ी साइज़ मिलती जाएगी। तो अब जो मॉलिक्यूल्स हैं वो डाई एटॉमिक, अ, मॉलिक्यूल्स के फॉर्म में, मतलब कि ह-, हमारा जो भी एलिमेंट होगा वो डाई एटॉमिक मॉलिक्यूल्स के फॉर्म में एग्जिस्ट नहीं करेगा, ये कहीं ज़्यादा उससे बड़े जो है स्ट्रक्चर बनाएंगे। तो किस तरीके का बनाता है देखो, the other, uh, atoms are linked by single bond and form polyatomic. कैसा एटम, कै-, ये जो है कैसा किस टाइप का मॉलिक्यूल बनाता है, पॉलीएटॉमिक कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल बनाता है। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे अगर हम बात करें, देखो अगर सल्फर की एंड सेलेनियम की, है ना, तो ये दोनों ही काफ़ी बड़े-बड़े जो हैं कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल्स बनाते हैं, जिसमें कहीं ज़्यादा, दो से कहीं ज़्यादा जो है एटम्स जो है अटैच्ड होते हैं, है ना। Have 8 atoms पर मॉलिक्यूल, एसेट, सो सॉरी, जैसे कि, अ, एसेट, जैसे सल्फर जो है आपका वो एस, मतलब कि एट, एट एटम को लेकर के क्या कर रहा है, एक मॉलिक्यूल्स बना रहा है। बात को ध्यान समझो, 8 एटम को लेकर के एक मॉलिक्यूल बना रहा है पर मॉलिक्यूल्स, है। और जैसे कि आपका ये जो सेलेनियम है, है ना, ऐसे ये भी आपके ए-, एट एलिमेंट्स को, सॉरी एट एटम को लेकर के सेलेनियम का एक मॉलिक्यूल जो है वो बना रहा है, ठीक है। तो इस टाइप का जो स्ट्रक्चर होता है इसको हम लोग कहते हैं पकर्ड रिंग स्ट्रक्चर, आप पुकर्ड भी कह सकते हो, ठीक है, पुकर्ड रिंग स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से होता है, मतलब क्राउन शेप में होता है। बनाना बहुत ही आसान है, कुछ क्राउन शेप में होता है। क्राउन शेप तो आप बना लोगे, ये, ये, ये ऐसे ऐसे रखा और इस तरीके से बना लिया। देख लो काउंट कर लो टोटल कितने हैं, 8 है। तो इस टाइप का जो स्ट्रक्चर होता है वो चाहे सल्फर का हो वो चाहे सेलेनियम का हो, इसे हम लोग बोलते हैं पुकर्ड रिंग स्ट्रक्चर। ये एसिड मॉलिक्यूल्स का हो सकता है, सॉरी मतलब ये सल्फर मॉली, ये सल्फर का हो सकता है, या फिर सिमिलरली इसी तरीके से ये सेलेनियम का भी हो सकता है।
तो आपको ये समझ में आया कि एलिमेंटल स्टेट में हम क्या समझें। एलिमेंटल स्टेट में हमें इतनी बात समझ में आई कि जो ऑक्सीजन है वो ऑक्सीजन ही केवल डायटोमिक के फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, बाकी जो सल्फर है वो कहीं ज़्यादा बड़ा साइज़ होने की वजह से उसके पास जो है P pi P pi multiple bond नहीं बनते हैं, तो अब वो डायटोमिक के फॉर्म में जो है एग्जिस्ट नहीं करता, वो कहीं ज़्यादा जो है बड़ा कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल्स बनाता है, पॉलीएटॉमिक कॉम्प्लेक्स। ये वर्ड याद रखना है आपको, पॉलीएटॉमिक है ना, है ना, पॉलीएटॉमिक कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल्स बनाता है, ठीक है। जैसे कि इसका एक एग्जाम्पल है पुकर्ड स्ट्रक्चर, ये है ना, पुकर्ड रिंग स्ट्रक्चर, ठीक है। नेक्स्ट देखो हम बात करते हैं, नेक्स्ट हमारे पास जो प्रॉपर्टी है, ये सब हम लोग बात करें अपने फिजिकल प्रॉपर्टीज की बात करें, इंपॉर्टेंट है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इसमें से बहुत ज़्यादा पूछ सकता है। तो एलोट्रॉपिक फॉर्म की बात करें, एलोट्रॉपिक का मतलब होता है जिसके एक से ज़्यादा रूप हो जाए, है ना, एक से ज़्यादा फॉर्म में एग्जिस्ट करता हो, दैट इज कॉल्ड एलोट्रॉपी। तो अगर हम देखो ऑक्सीजन की बात करें तो ऑक्सीजन जो है बहुत ज़्यादा एलोट्रॉपी तो शो नहीं करता है, ये बेसिकली दो टाइप के एलोट्रॉपी शो करता है, dioxygen that means O two and ozone that means O three, ठीक है। अब अगर कंपैरिजन की बात करी जाए तो ओ टू जो है वो कहीं ज़्यादा स्टेबल होता है as comparison to O three. बात करें अगर सल्फर की, तो सल्फर देखो हमारे तीन तरीके से जो है एलोट्रॉपिक फॉर्म में एग्जिस्ट होता है। पहला हमारा होता है होमोसाइक्लिक स्पेसीज, जिसमें लगभग सिक्स से लेकर के ट्वेंटी सल्फर एटम्स तक क्या हो, हुए हो सकते हैं, अटैच्ड हो सकते हैं। जैसे कि आपने जो भी पढ़ा पिछले, अ, ये एग्जाम्पल आपने जो देखा पुकर्ड रिंग स्ट्रक्चर का आपने जो एग्जाम्पल देखा, तो आपका होमोसाइक्लिक, उम, जो है स्पेसीज, अ, मतलब होमोसाइक्लिक वो स्पेसीज के अंडर में आ रहा है, है ना, जिसमें सिक्स से लेकर के ट्वेंटी तक सल्फर के एटम्स हो सकते हैं। ओके, ये मोस्ट कॉमन आपका स्ट्रक्चर हर जगह जो है सल्फर में देखने को मिलेगा। उसके बाद सल्फर का जो अदर, अ, एलोट्रोपिक फॉर्म होता है वो होता है कैटेना। कैटेना जिसमें हम लोग बोलते हैं कि ये बेसिकली हमारी जो है मतलब एक, अ, पॉलीमर, पॉलीमर के फॉर्म में, चैन पॉलीमर के फॉर्म में पाई जाती है, ठीक है। और लास्ट हमारा जो होता है वो होता है अनस्टेबल स्मॉल सल्फर मॉलिक्यूल्स, जिसमें हम जो एन जो है मतलब कि जो, जो हम मॉलिक्यूल्स हैं वो टू से लेकर के ज़्यादा नहीं फाइव एटम तक हम जो है एन के, एन की वैल्यू हम कितनी रख सकते हैं, टू से लेकर के फाइव तक हम रख सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारा अनस्टेबल जो है होता है, है ना। अच्छा, उसके बाद ये बात हो गई सल्फर की। सेलेनियम की देखो बात करें अगर हम, तो सेलेनियम हमारा जो है, अ, सिक्स या कभी-कभी जो है एट हमारा, अ, एट हमारा ये जो है एलोट्रॉपिक फॉर्म ये शो करता है, जिसमें से मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके देखो ज़्यादा ग्रे वाला है ना, यानी कि ग्रे कलर का जो हमारा जो सल्फर, अ, ये जो सॉरी सेलेनियम जो होता है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो थ्री आर रेड है ना, इनमें से जो एट, एट तो हो गए, अब इनमें से थ्री जो होते हैं वो हमारे रेड कलर के होते हैं, और ये सेलेनियम है तो ऑब्वियसली बात है ये भी क्या बनाएगा, ये भी पुकर्ड रिंग स्ट्रक्चर बनाएगा। ग्रे हेक्सागोनल जो मेटेलिक सेलेनियम है, ठीक है, और यही एक ऐसा सेलेनियम है, इस, अ, सेलेनियम का यही एक ऐसा जो है एलोट्रॉपिक फॉर्म है जो जिसमें इलेक्ट्रिसिटी फ्लो हो सकती है, बाकी इस वाले में, इस वाले में फ्लो नहीं हो सकती, ठीक है। नेक्स्ट बात करें अगर हम टेल्यूरियम की, कि टेल्यूरियम जो है वो कितना एलोट्रॉपिक फॉर्म शो करेगा, तो बेसिकली ये टू टाइप का एलोट्रॉपिक फॉर्म शो करेगा, metallic and non metallic. Polonium की बात करें तो पोलोनियम भी हमारा टू टाइप का एलोट्रॉपिक जो है, अ, फॉर्म जो है शो करेगा, एक हमारा शो करेगा अल्फा एलोट्रोपिक, एक हमारा शो करेगा बीटा, और ये दोनों ही जो हैं वो हमारे मेटालिक फॉर्म में होते हैं, ठीक है ना, क्योंकि हमें पता है कि हम टॉप से जब बॉटम की तरफ आते हैं तो हम अपनी मेटालिक कैरेक्टर को क्या करते हैं, इंक्रीज करते हैं। तो ये हमने बात कर ली किसकी, एलोट्रॉपिक फॉर्म की। आई होप कि आपको ये सारी चीज़ें समझ में आ रही हैं, बहुत ज़्यादा कोई डिफिकल्ट चीज़ नहीं है, ठीक है। आप चाहो तो वीडियो को पॉज करके चीज़ों को नोट डाउन कर सकते हो, इंपॉर्टेंट है आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन से के, अ, पर्सपेक्टिव से बहुत ज़्यादा ही ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एक और हमारी जो लास्ट प्रॉपर्टी बची है फिजिकल प्रॉपर्टी में, हम एक और प्रॉपर्टी को देख लेते हैं, कैटेनेशन को। इन सब सारी चीज़ों को आप नोट डाउन कर सकते हो यहाँ से, ठीक है ना। तो कैटेनेशन, कैटेनेशन का मतलब क्या होता है कि सेल्फ अटैचमेंट। जैसे ऑक्सीजन, तो ऑक्सीजन आप बहुत ज़्यादा नहीं देखे होगे, जैसे आपने ये देखा होगा एच ओ ओ और एच इस टाइप का आपने देखा होगा, है ना। जैसे आपका जो परऑक्साइड होता है, तो बहुत ज़्यादा कैटेनेशन, ऑक्सीजन जो है वो बहुत ज़्यादा कैटेनेशन को शो नहीं करता, मतलब, अ, oxygen show little tendency towards catenation. Catenation का मतलब समझ रहे हो, ठीक है, सेल्फ लिंकिंग, अ, टेंडेंसी कह लो। Catenation means self linking tendency, मतलब खुद से जुड़ने की टेंडेंसी क्या है। तो ऑक्सीजन की खुद से जुड़ने की टेंडेंसी बहुत ज़्यादा नहीं है, ये कम से कम अपने दो ही ऑक्सीजन से क्या, दो ही एटम से क्या कर सकता है, जुड़ सकता है, इससे ज़्यादा नहीं। उसके बाद देखो बात करें सल्फर की, है ना, तो सल्फर जो है ना बहुत ज़्यादा जो है कैटेनेशन टेंडेंसी को शो करता है। जैसे आपने देखा था जो पुकर्ड आपने जो रिंग देखा था, पुकर्ड रिंग स्ट्रक्चर आपने जो देखा था, ठीक है, तो जो है ग्रेटर टेंडेंसी को शो करता है। सिमिलरली सेलेनियम भी जो है वो ग्रेटर टेंडेंसी को शो करता है। अब जैसे जैसे आप नीचे चले जाते हो पीरियोडिक टेबल में, सल्फर से जैसे जैसे आप नीचे जाते हो तो वैसे वैसे उसकी जो कैटेनेशन टेंडेंसी है वो डिक्रीज होती जाती है। ये बात आपको इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखनी है, ठीक है। तो sulphur shows a greater tendency towards catenation and link several atom in chain, ठीक है। अब ये इंपॉर्टेंट भी है क्योंकि हमारे जो बायो-, जो बायोलॉजिकल जो सिस्टम होते हैं, बॉडी में जो बायोलॉजिकल सिस्टम है, ठीक है, अ, प्रोटीन्स है, जो एंजाइम्स में, एंजाइम्स हैं, तो इन प्रोटीन्स और एंजाइम्स को बनाने में एस एस बॉन्ड का बहुत ज़्यादा जो है इंपॉर्टेंस है, है ना। तो S S bond is very useful in biological system and occurs in several proteins and enzymes. तो ये बातें आपको ध्यान रखनी है, क्यों, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के पर्सपेक्टिव से, ठीक है, क्योंकि कहाँ से पता नहीं कहाँ से ये आपके से जो है उठा करके जो है क्वेश्चन को पूछ ले, ठीक है। तो कौन सा बॉन्ड इंपॉर्टेंट होता है, ऑक्सीजन ऑक्सीजन ऐसे दे दिया ऑप्शन, तो आपको पता ही नहीं रहेगा, आपने अगर पढ़ा ही नहीं, इसलिए आपको रीड करना है, एक बार लिख लेना है, आपको इसको अपने नोट्स में लिख लेना है और इसको आपको एक बार रीड करना है। तो बहुत ज़्यादा हम इसमें डिस्कस नहीं करेंगे। ये हमारी यहाँ से फिजिकल प्रॉपर्टीज हो गई, ग्रुप नंबर 16 की फिजिकल प्रॉपर्टीज हो गई खत्म। नेक्स्ट हम लोग स्टार्ट करेंगे केमिकल प्रॉपर्टीज, है ना। तो केमिकल प्रॉपर्टीज में जो भी ट्रेंड्स होंगे, ठीक है, हाइड्राइड का फॉर्मेशन, हैलाइड का फॉर्मेशन, जो भी होगा हम लोग अब उसको बारी बारी से डिस्कस करेंगे। तो इसमें हम लोग बहुत ज़्यादा डिस्कस कुछ नहीं किए हैं, सिंपल है। तो आप चाहो तो इन सारी चीज़ों को जो है एक बार इन सारी चीज़ों को नोट डाउन कर सकते हो, कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है ये, है ना। वीडियो को पॉज करो और आप इनको नोट डाउन कर लो, ठीक हो जाएगा। सिमिलरली एक और ही आपका है, स्क्रीनशॉट आप ले सकते हो। क्लियर है? आई होप कि आपको ये दिख रहा होगा। नहीं तो बारी बारी से जो है आप वीडियो को पॉज करो, जैसे मैंने आपको बताया है उस, उस हिसाब से अपने, हाँ यार अपने हिसाब से कर लो, कर सकते हो आप लोग, ठीक है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बच्चे लोग पढ़ाई करते रहो, अपना ख्याल रखो।